नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आज की कहानी में, जिसका नाम है, क्या कोहिनूर एक दुर्भाग्यपूर्ण पत्थर है। आज हम आपको कभी भारत की आन बान शान माने जाने वाले कोहिनूर हीरे के इतिहास के बारे में बताएँगे। कोहिनूर फारसी भाषा का शब्द है, जिसका अर्थ है रोशनी का पहाड़। कोहिनूर हीरे का वज़न 105.6 कैरेट यानी 21.12 ग्राम है। माना जाता है कि कोहिनूर हीरा सात सौ तिरानवे कैरेट का था। बार बार काटने और तराशने के कारण यह 105 कैरेट का रह गया। कोहिनूर हीरा कृष्णा नदी के किनारे कुल्लूर की खदानों में मिला था, जो कि आज के आंध्र प्रदेश के गोलकुंडा में स्थित है। कहा जाता है कि यह हीरा सबसे पहले काकतीय वंश के साम्राज्य में सामने आया था, जहाँ से 1321 ईस्वी में तुर्की शासक गयासुद्दीन शाह तुगलक प्रथम इसे काकतीय राजा से जीतकर दिल्ली ले गया। वहीं अन्य इतिहासकारों की माने तो बारह सौ चौरानवे ईस्वी के दौरान ग्वालियर के राजा के पास था। बाबरनामा में लिखा है, इब्राहिम लोदी को हराकर हुमायूं आगरा का सारा खजाना ले गया। इसी खजाने में था कोहिनूर। परंतु इतिहास में इस बात का कहीं ज़िक्र नहीं है कि कोहिनूर मुगलों के कब्जे में कैसे आया। 1628 ईस्वी में मुगल शासक शाहजहां ने एक शानदार सिंहासन बनवाया, जिसे बनाने में सात वर्षों का समय लगा था। इस सिंहासन में कई किलो सोना लगाया गया था। इसके अलावा भी बहुत से आभूषणों से इसे सजाया गया था और इसे नाम दिया गया था तख्त मुरस्सा। आगे चलकर ये मयूर सिंहासन के नाम से जाना गया। उस समय इस सिंहासन की लागत एक करोड़ आंकी गई थी। इसी सिंहासन के ऊपर कोहिनूर हीरे को लगाया गया था। इस सिंहासन को बनाने से एक शताब्दी तक मुगलों ने इस पर अपना वर्चस्व कायम रखा। इस सिंहासन को देखने दुनिया भर के जौहरी आया करते थे। इनमें से एक था वेनिस शहर का बोर्जिया। बादशाह औरंगज़ेब ने हीरे की चमक बढ़ाने के लिए इसे बोर्जिया को दिया था। बोर्जिया के काम के दौरान इस हीरे के टुकड़े टुकड़े हो गए थे। यह हीरा सात सौ तिरानवे कैरेट की जगह सिर्फ़ एक सौ छियासी कैरेट का होकर रह गया। औरंगज़ेब ने बोर्जिया को इसकी सजा भी दी थी। दूसरे देशों और विदेशों में बैठे लोगों को मयूर सिंहासन की चमक ने पागल कर दिया था। सभी इसे पाना चाहते थे, इसलिए एक एक करके कई राजाओं ने भारत पर आक्रमण करके इसे लूटने की कोशिश भी शुरू कर दी थी। नादिर शाह का आक्रमण सत्रह सौ उनतालीस ईस्वी। नादिर शाह इसे ईरान ले गया और इसे कोहिनूर नाम दिया गया। कोहिनूर फारसी भाषा का शब्द है, जिसका अर्थ है रोशनी का पहाड़, माउंटेन ऑफ़ लाइट। इसी हीरे के कारण नादिर शाह की हत्या कर दी गई थी और कोहिनूर को अहमद शाह दुरानी अफ़गानिस्तान ले गया। दुरानी की मौत के बाद कोहिनूर उसके उत्तराधिकारी शाह शुजा दुरानी को दिया गया। जब शाह शुजा दुरानी को उसके पद से हटाया गया तो वह हीरा लेकर लाहौर पहुँच गया और पंजाब के राजा रंजीत सिंह को दे दिया। इसके बदले रंजीत सिंह ने दुरानी को अफ़गानिस्तान का शासक बना दिया। बाद में रंजीत सिंह ने कोहिनूर हीरे को अपनी मौत से पहले उड़ीसा के पुरी मंदिर को देने की बात कही, जिस पर अंग्रेज़ों ने कभी अमल नहीं किया। इसके बाद नाबालिग शासक दिलीप सिंह को कोहिनूर को ईस्ट इंडिया कंपनी को देना पड़ा।
सन 1850 में भारत के गवर्नर जनरल लॉर्ड डलहौजी ने रानी विक्टोरिया को ईस्ट इंडिया कंपनी की तरफ से कोहिनूर उपहार के रूप में दे दिया। तब से यह हीरा ब्रिटेन के राज परिवार का हिस्सा है। 1850 ईस्वी से कोहिनूर हीरा ब्रिटेन की महारानी के सिर का ताज बना हुआ है। अठारह में महारानी ने इसे अपने ताज में जड़वाया था। कोहिनूर हीरे का ताज सिर्फ महिला पहन सकती है। अगर किसी महिला की जगह पुरुष राजा बनता है तो यह उसकी पत्नी को पहनना होगा। कोहिनूर जड़े इस ताज को उन्नीस में महारानी एलिजाबेथ ने जॉर्ज पंचम के राज्याभिषेक में पहना था। आगे चलकर उन्नीस सौ तिरपन में क्वीन एलिजाबेथ द्वितीय ने अपने राज्याभिषेक में भी इसे पहना था। कोहिनूर क्वीन अलेक्जेंडर और क्वीन मरी के मुकुट में भी लगाया गया था। यह महारानी एलिजाबेथ प्रथम के भी मुकुट में था। सन 2002 में जब उनका निधन हुआ तो इस ताज को उनके ताबूत पर रखा गया था। कोहिनूर हीरा थॉमस नदी के किनारे बने लंदन टावर म्यूजियम में सुरक्षित रखा गया है। इसके सुरक्षा के इंतजाम इतने पुख्ता है कि यहाँ पर कोई परिंदा भी पर नहीं मार सकता है। यहाँ पर कोहिनूर हीरे के साथ बहुत सा खजाना और शाही परिवार के जेवरात भी रखे गए हैं। दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि कोहिनूर हीरे की कीमत क्या हो सकती है? यह हीरा आज तक के इतिहास में एक बार भी नहीं बिका है। यह या तो एक राजा से दूसरे राजा से जीता गया है या फिर इनाम में दे दिया गया है और इसी कारण इसकी कीमत कभी नहीं लग पाई है। मान्यता है कि सौ चौरानवे में यह हीरा ग्वालियर के राजा के पास था, लेकिन तब इसका नामांकन नहीं हुआ था। पर इसको पहचान 1306 में मिली, जब इसको पहनने वाले एक शख्स ने लिखा, जो भी इसे पहनेगा वह राज करेगा, लेकिन इसके साथ ही उसका दुर्भाग्य भी शुरू हो जाएगा। हालांकि तब उसकी इस बात को उसका वहम मानकर खारिज कर दिया गया, लेकिन हम तब से लेकर अब तक का इतिहास देखें तो यह बात काफ़ी हद तक सही भी है। माना जाता है कि यह हीरा श्रापित है। इस हीरे ने न जाने कितने ही राजघरानों को बर्बाद कर दिया। यह जिसके पास भी रहा उसकी जिंदगी बर्बाद हो गई। कुछ मान्यताओं के अनुसार कोहिनूर केवल भगवान या महिलाओं के द्वारा पहना जा सकता है। मान्यता है कि इसे पहनने वाली अत्यंत शक्तिशाली हो जाती है, लेकिन अगर कोई पुरुष इसे पहनता है तो वह मिट्टी में मिल जाता है। और अभी तक के इतिहास के मुताबिक आज तक जब कभी भी कोहिनूर भारत से बाहर गया है तो कोहिनूर वापस भारत जरूर आया है। देखना यह होगा कि क्या कोहिनूर वापस भारत आएगा। प्रयास तो भारतीय सरकार हमेशा से करती आई है। मान्यताओं के अनुसार तो कोहिनूर एक श्रापित पत्थर है। आपकी राय में क्या कोहिनूर हीरा वापस भारत आना चाहिए? आपको क्या लगता है कि कोहिनूर हीरा एक श्रापित पत्थर है? अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो अन्य लोगों तक ज़रूर पहुंचाएं। हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल फॉलो और लाइक ज़रूर करें। जय हिंद, धन्यवाद।